सर नमस्कार, मैं चितरंजन सिंह, चक तेरा बी एल डी बी, हमेशा की तरह जिला श्री गंगानगर, राजस्थान। ये दो मित्र आए हैं काफ़ी दूर से चल कर के, तो इनसे पूछते हैं भी इनका शुभ नाम क्या है, कौन सा गांव है, मोबाइल नंबर और इस नरमे के बारे में, ऑर्गेनिक जो नरमा है मेरे खेत का, इसके बारे में इनके क्या अनुभव हैं। हाँ सर, आप अपना नाम बताइए।
मेरा नाम कालूराम सिगड़ है। मैं उन्नीस एन पी से आया हूँ और मेरा मोबाइल नंबर है नब्बे सात सौ नब्बे चौंतीस दो सौ बासठ। हमने यहाँ आकर इनकी ढाणी में ये ऑर्गेनिक खेती देखी है, हमें बहुत अच्छा लगा है और जो कीटनाशक की खेती है उससे बहुत बढ़िया है ये और अच्छी पैदावार है, अच्छा नरमा है और इसके अंदर सफ़ेद मच्छर भी बहुत कम है। हमने यहाँ बीच में घूम के देखा है सब जगह और मैं भी ये आगे करना चाहूँगा ऑर्गेनिक खेती।
वेस्ट डीकम्पोजर के बारे में आपके क्या विचार हैं?
वेस्ट डीकम्पोजर बहुत बढ़िया है और इससे खेती भी में बहुत मुनाफा होता है और
आसान
आसान है इसको बनाना और इसको खेत में चलाना भी।
इससे शुद्ध उत्पादन मिलता है, इस बात से सहमत हैं आप?
हाँ बिल्कुल जी, एकदम है।
जी, और कुछ आपका अनुभव? आप भी वेस्ट डीकम्पोजर यूज़ कर रहे हैं?
इससे बहुत बढ़िया फुटान होती है, बहुत बढ़िया पैदावार होती है और हमने थोड़े पैमाने पे किया है लेकिन हमें बहुत फ़ायदा लगा इससे कीटनाशक को छोड़कर।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद। और आपका परिचय?
मेरा नाम हरदीप कुमार है। मैं चितरंजन जी से के वीडियो देखकर इनके खेत पर आया हूँ, तो इनकी खेती देखकर बड़ा सुकून मिला है। हमें मिला है कि हमारे पास भी कुछ जैविक खेती करने वाले इंसान हैं और हमें बड़ी तसल्ली हुई कि रासायनिक जो खेती कर रहे हैं उनके मुकाबले इनका नरमा बहुत अच्छा है। पत्तों के साइज है, कीटनाशक करने वालों के मुकाबले इनकी बिल्कुल कीड़ों की संख्या कम है। और मैं तो यही कहना चाहता हूँ कि इनसे आकर प्रेरणा लें और यह खेती करें और जैविक की तरफ भारत को बढ़ाएं।
आप अपना एक बार मोबाइल नंबर बताइए।
मेरा मोबाइल नंबर है पचानवे चार सौ पचानवे चौहत्तर तीन सौ आठ।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद मित्रों। ये देखिए, इन दोनों भाइयों का अनुभव है ये, और ये सतजंडा से चल के आए हैं जो कि राइस नगर तहसील में पड़ता है, उन्नीस एन पी, वहाँ से चल के आए हैं और ये अपना अनुभव साझा कर रहे हैं। और ये देखिए मित्रों, कॉटन प्योर ऑर्गेनिक, इसका वीडियो पहले भी आप देख चुके हैं। तो ये मैं नहीं कर रहा, बल्कि जो देखने वाले लोग हैं दूर दूर से चल के आ रहे हैं, इनका अनुभव देखिए आप। और इनका अनुभव यही बता रहा है कि ऑर्गेनिक की तरफ बढ़िए, वेस्ट डीकम्पोजर की तरफ बढ़िए, वेस्ट डीकम्पोजर से ही आप फसल का उत्पादन लीजिए। मोदी जी ने जो अभी 15 अगस्त को जैविक खेती के लिए जो बढ़ावा देने की बात किसानों से जो की है, उसके बारे में आपका क्या कहना है?
मोदी जी ने जो कहा है वो वेस्ट डीकम्पोजर से ही संभव है। जीरो बजट खेती का उसके अंदर कुछ नहीं है। वेस्ट डीकम्पोजर एक उत्पाद ऐसा है जो हमें जीरो बजट से भी ज़्यादा मुनाफा और धरती को ज़्यादा स्वस्थ रखेगा। वेस्ट डीकम्पोजर एक ऐसी चीज़ है।
तो इन्होंने गाजियाबाद में उत्पादन बंद करवा दिया है, इसके बारे में क्या कहेंगे आप?
हम तो सरकार से हैं और जो उनके नुमाइंदे हैं उनसे कहना चाहते हैं जल्दी से जल्दी चालू किया जाए और डॉक्टर कृष्ण चंद्रा जी को प्रोत्साहित किया जाए उस बात के लिए दोबारा उनका बंद करना ठीक नहीं है, उनको वापस उसी पद पर लगाया जाए और हमारे किसानों का जो हौसला उन्होंने बढ़ाया है दो सालों में वो काबिल तारीफ है और उनको वापस उस पद पर लाया जाए।
जी बहुत बहुत धन्यवाद। इन सभी मित्रों का यही कहना है कि NCOF गाजियाबाद में डॉक्टर कृष्ण चंद्रा जी और उनकी टीम को वापस गाजियाबाद किसान हित के लिए लगाया जाए। अकेला किसान हित ही नहीं है, पूरे भारत का हित है। इसे जल थल वायु तीनों शुद्ध होते हैं। तो मित्रों इसे समझें, अपनाएं और मोदी जी के लिए, मोदी जी को आप पत्र लिखें, पीएमओ पर लिखें, ट्वीट करें, ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में आप इस बात को बढ़ावा देवें। धन्यवाद। Thanks for watching.